नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News 24, मैं हूं आपके साथ हनी सहगल। आज मेरे साथ मौजूद हैं कंवर उमेश भाटी जी, जिनसे मैं बात करूंगा कि आखिर क्यों padmavati film हरियाणा में अभी तक बैन नहीं हुई।
हरियाणा के लोग इस फिल्म को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे हैं और आप संजय लीला भंसाली को आप फिल्मकार बोल सकते हैं, लेकिन मेरी नज़रों में वो ऐसा भांड है जो सिर्फ पैसे कमाने के लिए किसी के भी धर्म पर, किसी की जात पर पिक्चर बनाकर उस धर्म का, उस जात का हिस्ट्री को खराब करने में माहिर है। तो मैं उसको फिल्मकार नहीं मानता हूँ, सिर्फ पैसे कमाने वाला भांड मानता हूँ उसको। मैं क्या गलती करी है इसने संजय लीला भंसाली ने, मैं आपको कुछ दिन पीछे लेके जाता हूँ कि बाजीराव मस्तानी करके एक पिक्चर संजय लीला भंसाली ने बनाई। अगर आप बात करें कि भाई सर्टिफिकेट की, भाई ए सर्टिफिकेट या you certificate, क्योंकि पास होके आई है, सीधी सी बात है सेंसर बोर्ड से, सेंसर बोर्ड ने उसको पास किया है, उसको सर्टिफिकेट भी दिया, लेकिन सेंसर बोर्ड अगर कोई सर्टिफिकेट देता है ए या यू, तो सिर्फ इस, इस चीज़ से देता है कि भाई इस पिक्चर को बच्चे देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं। बच्चे इस पिक्चर को देख सकते हैं तो you certificate, बच्चे नहीं देख सकते हैं तो ए सर्टिफिकेट। लेकिन हिस्ट्री में क्या है इसका सेंसर बोर्ड से कोई लेने देना नहीं है। अब बात आती है पिक्चर की कि बाजीराव मस्तानी में ऐसा क्या था जो कि बैन करने लायक था, लेकिन बैन नहीं हुई क्योंकि लोग समझ पाए जब तक वो पिक्चर चल चुकी थी। बाजीराव मस्तानी के अंदर बाजीराव एक ऐसा लड़ाका था ब्राह्मण समाज से जिसने बयालीस लड़ाइयां लड़ी और एक भी लड़ाई हारी नहीं उस आदमी ने। इस तरीके का इतिहास उस आदमी का था। हाँ, उसकी कुछ रानियों के अंदर एक रानी मस्तानी भी थी जिससे वो प्यार करता था। पूरी पिक्चर को सिर्फ उसकी लाइफ का वही पार्ट उठाया गया बाजीराव मस्तानी का कि बाजीराव मस्तानी को प्यार करता है और अंत में मस्तानी के प्यार में वो मर जाता है। संजय लीला भंसाली की वजह से ऐसा ब्राह्मण जिसने बयालीस लड़ाइयां लड़ी, एक भी लड़ाइयां हारी नहीं, लेकिन उसको क्या बना दिया, सिर्फ बाजीराव को मस्तानी का दीवाना बना दिया। अब बात आती है रानी पद्मावती पे जो बनाई गई फिल्म है। अगर इसको पैसे नहीं कमाने थे, इसको इतिहास से कोई छेड़छाड़ नहीं करनी थी, तो क्यों नहीं इसका नाम कलावती रखा, क्यों नहीं इसका नाम कुछ और रखा, क्यों पद्मावती रखा? पद्मावती हिंदू समाज, राजपूत समाज की एक ऐसी रानी जिसने सोलह हजार रानियों के साथ में जौहर किया, लेकिन उनके जौहर की कहानी को इसने खिलजी के प्यार में बदल के रख दिया। मैं पूछना चाहता हूं संजय लीला भंसाली जैसे भांडों से कि राजपूत समाज के इतिहास से ये क्यों छेड़छाड़ करते हैं, क्यों सिर्फ पैसा कमाने के लिए राजपूत इतिहास को छेड़छाड़ करते हैं ये? क्या इनको राजपूत समाज ही मिलता है छेड़छाड़ करने के लिए? पद्मावती एक ऐसी महिला, एक ऐसी रानी जिसने अपनी शक्ल तक को देखने नहीं दिया आज उसी रानी को जिसने जौहर किया, किसी के सामने झुकना पसंद नहीं किया, किसी के सामने हाथ फैलाना पसंद नहीं किया, लेकिन जौहर जौहर करना मंजूर कर लिया। सारी रानियां आग में कूद के जौहर कर गईं और आज उसी के इतिहास को ये लोग इस तरीके से पेश कर रहे हैं। एक झूमर घूमर डांस में नाच रही हैं रानियां। अरे नारानियां एक अपने आप में इतिहास थी, कहीं वो नाचा करती थी क्या? कहीं वो देखा है उनको कि भाई सपनों में वो नाच रही हैं, वो खिलजी जैसे के प्यार कर रही हैं। और हम पहले दिन से ही इस पिक्चर के खिलाफ हरियाणा के अंदर मूवमेंट चला रखे हैं हमने। और मैं जिस तरीके से योगी जी ने, जिस तरीके से राजस्थान के अंदर, बिहार के अंदर भी इस तरह से मुख्यमंत्रियों ने आगे बढ़कर इस पिक्चर को अपने यहाँ पर बैन किया है, तो मैं माननीय मुख्यमंत्री खट्टर साहब से, मैं उनसे हाथ जोड़ के करबद्ध निवेदन करता हूं कि आप भी राजपूतों के हिंदू समाज की भावनाओं को समझते हुए इस पिक्चर को हरियाणा के अंदर जल्द से जल्द बैन करने का नोटिस जारी कर दें। और ये नोटिस सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि चंद दिनों के लिए, बिल्कुल पूरी तरीके से हम हरियाणा के अंदर आपसे गुजारिश करते हैं कि इसको बैन कर दिया जाए। ये आपके चैनल के द्वारा हम सीएम साहब को अपनी तरफ से एक करबद्ध निवेदन करना चाहते हैं।
उमेश जी ने बताया कि अगर राजपूत लोग जाग गए तो बहुत ज्यादा बवाल मच जाएगा। पद्मावती को लेकर इतना ज्यादा बवाल मचा हुआ है और उन्होंने हमारे चैनल के माध्यम से, अ, सीएम मनोहर लाल खट्टर जी को ये रिक्वेस्ट करी है कि जल्द से जल्द इस फिल्म को हरियाणा में भी बंद कर दिया जाए। आगे की और तमाम खबरें और जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ। कैमरामैन विकास के साथ हनी सहगल, Mobile News 24 हरियाणा।